हेलो my dear friend, नमस्कार दोस्तों, Prajapati health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको गर्मी में Dehydration से बचने के लिए कुछ विशेष उपाय के बारे में बताएंगे, जो इस गर्मी के मौसम में स्वास्थ्य के लिए बहुत ही आवश्यक है। इस विषय पर चर्चा करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक मेरे पहले की डाली गई वीडियो को Prajapati health tips YouTube channel पर नहीं देख पाए हैं तो आप उसे देख लें तथा Prajapati health tips YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को क्लिक कर दें, जिससे आपको मेरे द्वारा डाली गई सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए अब शुरू करते हैं आज की वीडियो। Summer Season में स्वस्थ रहने के लिए अपने शरीर को Dehydration से कैसे बचाएं। इस समय पूरे देश में बहुत गर्मी पड़ रही है और एक स्फूर्ति और ऊर्जा से भरा दिन Dehydration के कारण थकान भरा हो जाता है। देश भर में तापमान लगातार बढ़ता जा रहा है और ऐसी स्थिति में शरीर को Dehydration से बचाना थोड़ा मुश्किल लगता है। हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे शरीर में सत्तर प्रतिशत भाग में पानी होता है, तो इससे यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पानी हमारे शरीर के लिए कितना ज़रूरी है। ऐसे में अगर शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो इसे Dehydration कहा जाता है, जिसके कई कारण हो सकते हैं। बहुत से लोगों को पसीना बहुत आता है तो उस समय Dehydration हो जाता है। बहुत लोगों को उल्टी और दस्त होने के कारण भी शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिससे Dehydration कहा जाता है। इसका नज़रअंदाज करना जीवन के लिए गंभीर समस्या बन जाती है और इस Dehydration से लोगों की मौत भी हो जाती है। Dehydration में मुंह सूखता है, आंखें अंदर की ओर धंसती चली जाती हैं, व्यक्ति को चक्कर आता है और कमजोरी महसूस होती है। शरीर का तापमान कम होने लगता है। ज़्यादा मुंह सूखने पर व्यक्ति बार-बार पानी मांगता है। Dehydration हमेशा पानी की कमी की वजह से होती है, तो यह ज़रूरी है कि इस बीमारी में शरीर की पानी की कमी को दूर किया जाए। वैसे तो शरीर में नमी सिर्फ पानी पीकर ही बनाए रखी जा सकती है। दरअसल गर्मी में मिलने वाले मौसमी फल और सलादों में पाई जाने वाली नमी में यह पोषक गुण होते हैं। शरीर में पानी की कमी होने की वजह से शरीर से विषाक्त तत्व बाहर नहीं निकल पाते हैं, जिससे पाचन तंत्र कमज़ोर होने के साथ-साथ जोड़ों और मांसपेशियों में दर्द और आंतों में संक्रमण जैसी समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। इनसे बचने के लिए अपने भोजन पर ध्यान दीजिए, खूब पानी पीजिए, शरीर में Dehydration नहीं होगा। Dehydration से बचने के लिए पेय पदार्थों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना हितकर है। इसके लिए Aam ka pana, कच्चे दूध की पतली लस्सी, नारियल का पानी, Bale ka Sarbat, शिकंजी, छाछ या फिर दवा की दुकानों पर मिलने वाली ORS घोल को थोड़ी-थोड़ी देर में रोगी को देते रहना लाभदायक है।
पानी की कमी को कोल्ड ड्रिंक और डिब्बा बंद जूस पीकर पूरे करने की कोशिश कदाप न करें। सादा पानी पीने के बजाय उसमें नींबू, नमक, चीनी या Electrol Powder मिलाकर पिएं। मेरा यह भी सुझाव है कि आप एयरेटेड ड्रिंक्स के बजाय ताज़ा जूस का सेवन करें। गर्मियों में तरोताज़ा रहने के लिए ताज़े जूस और पानी का मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। इस भयंकर गर्मी में फाइबर वाले फलों और सब्जियों को अपना साथी बनाइए। यदि आप डाइट को दिलचस्प बनाना चाहते हैं तो आपको Dehydration से बचाने के लिए मेरे पास एक आइडिया है। जानना चाहते हैं कि वह क्या है? वह है डार्क चॉकलेट्स। यह मजाक नहीं है। डार्क चॉकलेट्स Dehydration और थकान से लड़ने में बहुत कारगर है। शरीर में पानी की पर्याप्त मात्रा के लिए वेजिटेबल जूस और सलाद लेना भी अच्छा है। स्वस्थ और हाइड्रेट रहने के लिए सलाद एक बढ़िया तरीका है। फलों और सब्जियों जैसे खीरा, सलाद पत्ता, टमाटर, Salarysticks, पालक, स्ट्रॉबेरी, तरबूज और साइट्रस फल को मिलाएं। अधिक मात्रा में सलाद का सेवन करें क्योंकि सलाद में 95% तक पानी होता है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन, Omega-3, फाइबर, आयरन और Antioxidant तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं। मुझे ताज़ा जूस बहुत ही पसंद है। खीरा, नींबू, शहद, पालक और मिंट की पत्तियों का मिश्रण मिलाकर पीसें। इससे न केवल जल की कमी दूर होती है बल्कि यह डिटॉक्स भी करता है और आपको गर्मी का सामना करने के लिए तैयार करता है। Dehydration से बचने के लिए व्यायाम के बजाय योगा करें क्योंकि योगा आपके आसपास तापमान बढ़ने पर भी शरीर को ठंडा रखता है। व्यायाम करते समय इस बात का ध्यान रखें कि एसी, कूलर या पंखे के एकदम सामने न हो। इससे बीमारियों का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। इस मौसम में क्या नहीं खाना चाहिए? सबसे पहले मसालेदार भोजन से बचें। अगर आप मांसाहारी हैं तो इस मौसम में इसका सेवन कम कर दें। रात में खाना कम खाएं, इससे शरीर में गर्मी बढ़ती है और तरलता कम होती है, जो कि गर्मी में हानिकारक है। सिगरेट और अल्कोहल का दुष्प्रभाव गर्मियों में अधिक होता है। यह दोनों चीज़ें कोशिकाओं को सुखा देती है और शरीर को डिहाइड्रेट करती है। गर्मियों में Caffeine से भी परहेज करना चाहिए। Caffeine आपके शरीर की नमी को सोख लेता है, जिससे Dehydration होता है। आसानी से पचने वाला और कम वसा वाला भोजन करें। Dehydration से बचने के लिए इस समय आरामदायक और हल्के रंग के कपड़े पहनें। डार्क कलर के कपड़े से शरीर का तापमान बढ़ने लगता है। ख़ास तौर पर डार्क कलर के अंडरगारमेंट्स हों तो इस मौसम में बिल्कुल ना अपनाएं।
इस सीजन में अपने जोश को बढ़ाइए। Dehydration से बचने के लिए सही चीज़ें खाएं और खूब पानी पिएं, ताज़ा जूस पिएं। इस प्रकार अपने शरीर को खुद को सेहतमंद रखें और आप स्वस्थ रहें, अपने परिवार को स्वस्थ रखें। Thank you my dear friend for watching this video. मित्रों, आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करने का कष्ट करें तथा इस वीडियो को अपने इष्ट मित्रों और अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, जिससे उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके।